अच्छा, akhilesh yadav तो जो भी बोलते हैं बिल्कुल सोच समझ के बोलते हैं, आप इस बात को मानते हैं ना? क्या नहीं, जो आप बोलते हैं बिल्कुल सोच समझ के बोलते होंगे।
पता नहीं क्या बोलता हूं मैं।
मैं तो पूछना,
हमारी लड़ाई है यूपी की।
हाँ, मैं यूपी की बात कर रहा हूं, हरदोई की बात कर रहा हूं, जहां पे समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष akhilesh yadav ने कहा जिन्ना, वो जिन्ना को लेके बहुत बवाल हुआ है, अभी भी बवाल थम नहीं रहा। मैं ये जानना चाहता हूं कि जिन्ना राष्ट्रभक्त थे या राष्ट्र बंटवारा करने वाले थे? अब घुमाइएगा नहीं सर।
नहीं, ये भारत नहीं, बिल्कुल नहीं घुमाऊंगा मैं। भारतीय जनता पार्टी के लोगों को सबसे ज्यादा चिंता है, तो भारतीय जनता पार्टी के लोग, उनके सबसे सीनियर नेता, उन्होंने क्या कहा था और उन्हीं के एक नेता ने किताब लिखी है, वो कम से कम भारतीय जनता पार्टी के लोग हम लोगों से सवाल करने से पहले वो किताब पढ़ें और उनके सबसे बड़े लीडर ने क्या कहा। जो मैंने कहा, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा।
आप आड-,
मैंने कहा एक संस्था से पढ़ करके लोग आए और एक का रास्ता क्या था और एक का रास्ता क्या है।
आप आडवाणी जी का जिक्र कर रहे हैं, नेताजी भी उनका जिक्र करते थे, याद है ना पार्लियामेंट वाली स्पीच का।
जी
पर मैंने bjp के हवाले से इस सवाल का जवाब नहीं ढूंढ रहा था, मैं तो akhilesh yadav की बात सुनना चाह रहा था।
नहीं, मैंने, मेरा यही जवाब है। मैंने ये कहा कि जिन लोगों को मैंने लिया नाम, मैंने कहा ये सभी संस्थाओं से पढ़ करके आए हैं और एक का रास्ता देश को बंटवारे का था और एक का रास्ता देश को जोड़ने का था। मेरे कहने का मकसद ये था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी तो महान पार्टी है ना। हिटलर के जमाने में तो एक प्रोपेगेंडा मिनिस्टर था, ये पूरी सरकार प्रोपेगेंडा पे चल रही है। और अभी हमने आपने प्रोपेगेंडा नहीं देखा, जिस इत्र व्यापारी के यहाँ छापा मारा, जिसके यहाँ दीवालों में पैसा निकला, जाने कहां कहां पैसा निकला, उसके लिए आज भी मुख्यमंत्री कहते हैं कि ये समाजवादियों का है। तो जो प्रदेश का मुख्यमंत्री झूठ बोले तो आप क्या उम्मीद कर सकते हो उससे?
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।